अगर आपको अपनी जिंदगी से धेरो सिकायती हो चुकी हैं, आपको लगता है कि इस जिंदगी के महासंगराम में आगे बढ़ना पोसिबल नहीं है, आपके पास बहानों की लंबी चोड़ी लिष्ट बन चुकी है, तो मेरे दोस्त थोड़ा सा टाइम निकालो और इस जब ये बंदा चोटा था, तो इसकूल में एक बैंच से गिरने की वज़े से इसके सिर में चोट लग गई, और उसके बाद इस बंदे के दिमाग ने ठीक से काम करना बंद कर दिया, जो कुछ भी स्कूल में पढ़ाया जाता, इस बंदे के समझ में आना बंद हो गया, इस जिन्दगी के तीन साल सिर्फ ये सीखने में गुजार दिये, कि सेंटेंसेज को पड़ा कैसे जाता है, इसे कहते हैं अपने आपको साबित करने की जिद, और इसी जिद की बदोलत, उस बंदे ने अपनी खोई हुई एबिलेटी को वापस ला दिया, और फिर से पढ़ना स की जमता को और भी कम कर दिया, और इस बार इस बंदे की हालत पहले से भी ज्यादा खराब हो गई, दोस्तो ऐसी सिच्वेशन में अगर कोई और इनसान होता, तो अब तक बहानों की लेट्च तैयार हो चुकी होती, लेकिन इस बंदे ने सारी प्रोब्लम से और बहानों को साल लगा दिये, कि आज ये बंदा माइंड एक्सपर्ट और दुनिया के सबसे बड़े लाइफ कोचेज में से एक है, और आज जिम्क्विक नाम का ये बंदा बड़े बिजनिसमेंस को ट्रेन करता है, यहाँ तक कि इलोन मस्क को भी इस बंदे ने ट्रेन किया है, कितनी सि जब उसकी मा अनमेरिड थी और उनकी बहुत कम उमर थी, वो लोगों के घरों में नोकरानी का काम किया करती थी, और इसी बात से हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि इस लड़की का बच्पन कितनी घरीबी में गुजरा होगा, क्योंकि इस लड़की की मा भी इसे नोकरानी क इंसान होता, तो स्यायद सुसाइड करने के बारे में सोचता हैं, लेकिन इस लड़की ने इतनी मुसीबतों के बावजूद हालातों से लड़ने का सोचा, जब वो 13 साल की थी, तब उसने एक बच्चे को जनम दिया, लेकिन कमज़ोर होने की वज़े से उस बच्चे की डै अमेरिकागों को टीवी का सबसे टोप रेटेट सो बना दिया, और आज ओपरा विनफरे ना सिर्फ से ज्यादा पैसे कमाने वाली टीवी आर्टिस्ट है, बलकि अमेरिका की सबसे अमीर सेल्फ मेड महीला है, और इतना ही नहीं, फोप्स के बिलीनियर्स के लिष्ट में भ अगर ये लड़की कर सकती है, तो आप क्यों नहीं, तीसरी कानी है एक ऐसे लड़के की इसका बच्पन से ही एक्टर बनने का सपना था, कई सालों तक इस्ट्रगल करने के बाद 1970 में इस बंदे को छोटे मोटी रोल मिलने लगे, लेकिन ये बंदा जानता था कि इसकी मंज रहा था, उतना था नहीं, ये बंदा कई महीनों तक एक स्टोडियों से दूसरे स्टोडियों में भटकता रहा, किसी को भी उनकी ये स्क्रिप्ट पसंद नहीं आई, लेकिन कहते हैं ना, कि अपने आप पर अगर भरोसा हो, तो पूरी दुनिया जीती जा सकती है, उस बंदे की जगह अगर कोई नोर्मल इंसान होता, तो इस स्क्रिप्ट को साइड में भैक कर कोई जोब कर रहा होता, लेकिन ये बंदा उसके बाद भी कोशिज करता रहा, आखिरकार इस बंदे की स्क्रिप्ट, रोबट रेड़ वोड को इतनी पसंद आई, कि इस स्क्रिप् परने के लिए तैयार था, और 1936 में इस बंदे की मूवी रिलीज ही रोकी, जो सूपर डूपर हिट रही, और वो बंदा सूपर इस्टार बन गया, इस फिल्म को उसकार अवोड दिया गया, शायद आप समझ गए होंगे, ये पूरी कहानी थी होलिवुड सूपर इस्टार सिल्वेश्टर इस्टेलोन की, दोस्तो ऐसी ही एक कहानी है उस बंदे की, जो 2030 तक इंसानों को मंगल ग्रैपर पहुचाने की पूरी तैयारी में है, जब ये बंदा 12 साल का था, उस उमर में ही इस बंदे ने इतनी किताबे पढ़ ली थी, जितनी ग्रेजवेशन करने तक ब्लास्टर नाम का एक कंप्यूटर गेम बन डाला, जिसे 500 डॉलर में एक ओनलाइन कंपनी को सेल कर दिया, बड़ा होकर अपनी महनत की बदोलत, इस बंदे ने अपनी एक कंपनी ओपन की, जिसे किनी कारणों से बेचना पड़ा, जिसके लिए उन्हें एक 1000 करोड रुपे मिले, लेकिन ये बंदा जिद्धी था, वो कहता था कि मैं एक ऐसा रोकेट बनाऊंगा, जो कम कोस्ट में स्पेस में जाएगा भी और वापस आएगा भी, जब उस बंदे का साथ देने के लिए कोई तयार नहीं हुआ, तो उस बंदे ने उन पैसों से अपनी खुद की सफल हो गया, इसी तरह उसने तीन बार रोकेट लोंज किये, लेकिन तीनो बार सफलता मिली, और अब इस बंदे के पास पैसे खत्म हो चुके थे, लेकिन इस बंदे ने एक बार और ट्राय करने के लिए अपना घर तक बेच दिया, दोस्तों कोई पागल खोपड़ी वाला घर बेचना पड़ा था, आज उस बंदे की नेट वर्थ एक लाग चालिस हजार करोड रुपए से भी ज्यादा है, अगर इतियास रचना है तो थोड़ा पागल तो आपको भी बनना पड़ेगा, और ऐसी ही एक पागलपन भरी खानी है माइकल फिलिप्स की, जिसने में मार्क स्पिच का रिकोर्ड तोड़ूँगा, उसने साथ गोल्ड मैडल जीते थे और मैं एक ही बार में आठ गोल्ड मैडल अपने नाम कर लूँगा, दोस्तों कोई पागली होगा ना, जो ऐसा बोलने की हिम्मत करेगा, ये अनाउंसमेंट करने के बाद उस बंदे का धूत मजाक उड़ाया गया, जितना भी इस बंदे का मजाक उड़ाया जाता, वो उसके लिए फ्यूल का काम करता था, वो बंदा रुकने वालों में से नहीं था, उसने ये जिद कर ली थी, कि चाहे कुछ भी हो जाए, आठ गोल्ड मैडल तो में लाकर रहूँगा, साथ जितने वाले मार्किस बिच, जहाँ पर रोज आठ गंटे की प्रैक्टिस किया करते थे, वही ये बंदा रोज बारा गंटे की प्रैक्टिस किया करता था, और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी, कि बेजिंग उलमपिक्स में इस बंदे ने आठ गोल्ड मैडल जित कर एक नया वर्ल्ड रिकोर्ड बना दिया, इसे कहते हैं असली जिद, अगर ये लोग कर सकते हैं, तो आप क्यो नहीं, परिशानिया तो इन लोगों की लाइफ में भी थी, लेकिन इन लोगों ने परिशानियों के बोर्च तले दब कर मरने के बजाए, उनके उपर चड़कर अपने आपको इस दुनिया के लिए मिसाल बना दिया, अगर वीडियो अच्छा लगा, तो इसे लाइक करना और ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियो के लिए, इस मोटिवेशनल विंग्स को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, फिर मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में एक नए मो